प्रथम राष्ट्र है, ये बात तो देखो स्पष्ट है। आज लोग सड़कों पे निकल आए, आज घर घर में vandematram है, आज घर घर में भारत माता की जय है, अब घर घर में हिंदू मुस्लिम सिख ईसाइयों के खून का बना हुआ तिरंगा झंडा दिल से लहराया जा रहा है। मैं हाथ जोड़ के सबको कहना चाहूँगा, इस मूवमेंट को मत खत्म करो, इस क्रांति को खत्म मत करो। बड़ी देर के बाद ये आवाज़ उठी है, बड़े बड़े सालों बाद आवाज़ उठी, इस आवाज़ को समाप्त मत करो। जो इस आवाज़ को, जो इस vandematram और भारत माता की जय और जो तिरंगे झंडे का जो एक शक्ति ताकत को, उसको समाप्त करने की कोशिश करेगा, उसके उंगल उठाएगा, वो राष्ट्र के साथ प्यार नहीं करता। उसके लिए प्रथम राष्ट्र नहीं है, उसके लिए सिर्फ है वोट, सत्ता, कुर्सी, बस।
आखिर कब तक ये पत्थरबाज, कब लगाम लग पाई? क्या आपको लगता है अल्टीमेटली कोई सॉल्यूशन होना चाहिए? क्योंकि पत्थरबाज कहते हैं वहाँ पर, जो मैंने लोगों से चर्चा की तो वो ऐसे कहते हैं कि पत्थरबाज वो दरअसल वो युवा हैं जो बेरोजगार हैं या कुछ जिहादी हैं। क्या आखिर क्या लगता नहीं है कि आपको बेरोजगारी एक बड़ी समस्या है कश्मीर में, यहाँ अल्टीमेटली सरकार को कुछ ऐसी
देखो मेरी बात, मेरी बात सुनो, बेरोजगारी समस्या है, हमारे खून पसीने का पैसा वहां जाता है। दस रुपये किलो चावल होंगे, मुझे रेट पता नहीं, पाँच रुपये किलो आटा होगा, टैक्स बहुत ज़्यादा, टोल टैक्स बहुत लेते हैं, हर चीज़ हॉस्पिटल, हर चीज़ उनकी फ्री जैसी है, तो वो काम क्यों करेंगे? क्यों काम करेंगे? वो खाली रहेंगे, पत्थर फेंकेंगे, क्योंकि फ्री की खाते हैं। खून पसीना हम बहाते हैं, हिंदुस्तान का हर व्यक्ति बहाता, और सारा पैसा जो है हम उधर भेज देते हैं। और वो हमें क्या देते हैं? शहादत, हमारे जवानों के ऊपर गोलियां, हमारे जवानों के ऊपर पत्थर, बहनों के सुहाग उजाड़ने, बच्चे यतीम करने, खून की नदियां बहानी और गुणगान करने पाकिस्तान जिंदाबाद। अभी एक इंटरव्यू हुई जिसमें महबूबा मुफ्ती उस इंटरव्यू में रजत शर्मा को कह रही थी, वो तो हमारे नरेंद्र मोदी हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री होंगे बीजेपी के, हमने क्या लेना, हमारा प्रधानमंत्री है, उसके खिलाफ बोल रहे थे और वहाँ के इमरान खान की तारीफ कर रहे थे, वहाँ की पॉलिसी की तारीफ कर रहे थे, उसकी बड़ाई कर रहे थे। खाना हिंदुस्तान का और गीत गाएं पाकिस्तान जिंदाबाद, तो इसका तो कोई हल नहीं है। इसका हल एक ही है, 370 धारा। बार बार कहता हूँ, हटाओ जो भी कानून है, हटा डालो। क्या होगा? हम आपने पंजाब नहीं ठीक किया, पंजाब में मिलिट्री नहीं लगाई, पंजाब में सीआरपी नहीं भेजी, पंजाब में बीएसएफ नहीं भेजी, पंजाब में आतंकवाद को समाप्त नहीं किया, पंजाब में खालिस्तान नहीं बनने वाला था, तैयार खड़ा था खालिस्तान। कौन कहता तैयार नहीं खड़ा था? खालिस्तान तो तैयार खड़ा था। मैंने खुद वहाँ पे मौत का कफन बांध के हमारे साथ कई पॉलिटिकल पार्टियों ने लड़ाई लड़ी, बीजेपी ने लड़ी, आरएसएस ने लड़ी, कांग्रेस ने लड़ी, सब ने लड़ी, सीपीएम ने लड़ी, हमने पंजाब को ठीक किया। तो कश्मीर में लगाओ ना फोर्स, सारी हिंदुस्तान की फोर्स लगा दो एक बार, हटाओ सारी हिंदुस्तान की फोर्स लगाओ। कितने महीने, 2 महीने, 4 महीने, 5 महीने, 6 महीने, कितनी देर गंद फैलाएंगे, कितनी देर गंद फैलाएंगे? आखिर तो नॉर्मल होगा। सबसे पहले हम ज़मीन खरीदेंगे, सबसे पहले हम खेती बाड़ी करेंगे, सबसे पहले हम अपने घर बनाएंगे, फिर लोगों को कहेंगे आप आओ। फिर वहाँ का जो भी नौजवान है वो काम करेगा, उसको काम करने की आदत पड़ेगी। हम वेलियाँ खाने की तो हमने आदत डाल दी, कितने कितने तो पिछली सरकारों ने पैकेज दिए। किस बात के पैकेज भाई, किस बात के पैकेज? हमें कश्मीर क्या देता है? हमें कश्मीर हमारे जवानों की शहादत करता है, हमारे जवानों पे गोलियां चलाता है, हमारे हज़ारों कश्मीरी पंडितों को मार मार के बलात्कार करके उनको भिजवा दिया। क्या हम आज तक भिजवा पाए? बताइए। जहाँ तो कुछ देता है तो उसको पैकेज दो, किस बात का पैकेज दें? वहाँ बाढ़ आई, क्या हमने वितकरा किया? क्या हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री ने वितकरा किया? कहा एक भी व्यक्ति आतंकवादी हो, आतंकवादियों का लीडर हो, कोई हो जो इस धरती पे है, कश्मीर की धरती पे है, हिंदुस्तान की धरती पे है, मातृभूमि की धरती पे है, वो बचना चाहिए। बचे, उसमें कई आतंकवादी भी बच गए होंगे, आतंकवादियों के आका भी बच गए होंगे, बहनें भाई सब बचाए। क्यों? हमने तो नहीं कहा कि ये ख़त्म हो जाए, समाप्त हो जाए, ये मारे जाए, नहीं। इंसानियत का जनाब सबूत दिया हमारी फौज ने, और उस फौज के ऊपर आप गोलियां चलाते हो। ये कहाँ के असूल है बताइए? किस बात के पैकेज दें इनको, क्या देते हमें? तो ये इससे बढ़िया कोई मौका नहीं है। पर मैं एक जरूर, हाँ,
बिट्टा जी एक सवाल है मेरा, ये वाइट चोली वाले हुर्रियत के जो नेता हैं, वाइट चोली दामन में वाइट कपड़े पहनते हैं, निकलते हैं, हालांकि मोदी जी ने इनकी सुरक्षा हटा दी है, लेकिन क्या सुरक्षा ही सॉल्यूशन है? क्यों नहीं अगर ये मिले जो मिले मिली भगत है इनकी, तमाम तरह के सियासी गलियारों में इस बात की चर्चा रहती है कि हुर्रियत नेता मिले हुए हैं, पत्थरबाजों से मिले हुए हैं, पाकिस्तान से मिले हुए हैं, अल्टीमेटली सॉल्यूशन कब होगा?
आप, आप नहीं, देखो, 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 या तो आते गवर्नर रूल लगा देते पंजाब की तरह तो मसला हल हो जाता। अब इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया भी हम अकेले करेंगे तो कहेंगे ये मुसलमानों के खिलाफ है पार्टी। देखो सीधी सी बात है, वो दुनिया में मैसेज शायद गलत जाता, जो मेरा मानना है। उन्होंने पॉलिटिकल तरीके से महबूबा मुफ्ती को जोड़ने की कोशिश की, अब वो हाथ से निकल गई, पर काम हमारी फोर्सेज करती रही।
क्या आपको नहीं लगता गठबंधन का बड़ा लॉस हुआ, क्योंकि पहले हमले लगातार?
उस देखो दो, दो बातें, देखो मेरी बात सुनो, दो बातें। हर चीज को कह देना जंग कर दो, ऐसा कर दो, हमने जीवन में बहुत कहा है जंग कर दो। अरे जंग, जंग क्या हल है भाई? यहाँ भी उधर भी इधर भी कितना नुकसान है। आप सोचो तो, हर चीज़ को सोचो, पॉलिटिकल एंगल से भी सोचो।
पॉलिटिकल है। हाँ, कोई और सरकार होती वो ऐसा कर देती, बीजेपी है उसको करने में टाइम लगेगा, अब वो कर रही है, लेट हो रहा है, तो अब शायद उसका हल और जल्दी निकल आएगा। इतने सालों की समस्या, आज़ादी के बाद की समस्या, जवाहरलाल नेहरू जी के टाइम की समस्या, उसको हल करना टाइम तो लगेगा। पर ये तो देखो, पहले लाल कारपेट के साथ यासिन मलिक जैसे दो लोग दिल्ली आते थे, जिलानी जैसे दिल्ली आते थे, तो कितना स्वागत होता था, होम मिनिस्टर इंतज़ार करता था, फाइव स्टार होटल में ठहराते थे, बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ देते थे दिल्ली के अंदर, ताकि वो बेगुनाहों का कत्लेआम और करे। आज उनको कुत्ता नहीं पूछता, अब दिल्ली में घुस नहीं सकते वो, और कश्मीर के अंदर अब घर से निकल नहीं सकते। मैं किसी की वकालत नहीं करता हूँ, एकदम कोई चीज़ कहनी ऐसा कर दो, ऐसा युवा चाहता है ऐसा, अरे हर चीज़ का एक हल, हर चीज़ का आप जानते हैं अजीत डोभाल को जानते हैं कौन अजीत डोभाल जी, जो बेचारा सात साल सेब की डेरी लगा के एक मजदूर बन के एक चाय का काम करके इस राष्ट्र के लिए कौन जाता है भाई। वहाँ जाके उन्होंने पूरी वहाँ की इंटेलिजेंस की क्या होता है क्या नहीं होता, वो पकड़े जाते क्या होता, मार देते, मार देते, ख़त्म कर देते। आज अजीत डोभाल हिंदुस्तान का सुरक्षा सलाहकार है प्राइम मिनिस्टर का। मैं पूछना चाहता हूँ आपसे, अजीत डोभाल जी से पहले कोई सुरक्षा सलाहकार किसी प्राइम मिनिस्टर का ऐसे देखा? मेरी तो ज़िंदगी गुजर गई। नारायणन थे, उन्होंने टोटल राजनीति की, वो पहले जो प्ले हेलीकॉप्टर आने थे उनमें उनका नाम शामिल था, आईबी के चीफ रहे, राजीव गांधी का पॉलिटिकल मर्डर उन्होंने कराया और वही मनमोहन सिंह के सुरक्षा सलाहकार रहे। उसके पहले देखिए कितने सुरक्षा सलाहकार रहे, सारे पॉलिटिकल थे जो सिर्फ पॉलिटिक्स करते थे, टेलीफोन टेपिंग करते थे। पहला हिंदुस्तान के अंदर मेरी लाइफ में ऐसे सुरक्षा सलाहकार बने हैं जो हिंदुस्तान के सुरक्षा एडवाइजर हैं इस राष्ट्र के, इस प्राइम मिनिस्टर के। और देखो इतने बड़े ऑपरेशन उन्हीं ने उन्होंने किए। आप जो सफलता है, जो अच्छाई है, मैं फिर कहूँ प्रथम राष्ट्र, ना मेरा मजहब, ना मेरा धर्म, ना मेरी पार्टी, ना मेरा परिवार, प्रथम राष्ट्र को बुरा बनाना बनाए, मेरी पार्टी बनाए को, मुझे कोई इन चीज़ों से लेना देना नहीं। जीवन मेरा छोटा है, जीवन बो-, बोनस है, मर के तो कहूँगा नहीं, सच कहूँगा, जो जीवन में देखता हूँ वही कहूँगा मैं।
बिट्टा जी, एक अभिनंदन क्या वापसी से क्या ये सफलता मानते हैं इसको आप?
बिल्कुल सफलता, क्यों नहीं सफलता?
एक अभिनंदन इतने लोगों की, आखिर अल्टीमेटली सॉल्यूशन क्या है?
अरे नहीं, अरे यार, अरे मेरी, अरे मेरी, मेरी, अरे, अरे मेरी बात सुनिए, भावुक हमें ना करिए आप, आप भावुक ना करिए, कामयाबी की भी बात कीजिए।
चालीस हमारे जवान मर गए, आप कह रहे हैं कि एक अभी
अगर हमारे पल-, पैंतालीस जवान शहीद हुए हैं उसकी तो जांच होनी चाहिए, सुरक्षा की क्या कमी थी। उसके बाद मैं फिर बार बार कहूँ, बारह प्लेन जाते हैं और जाके तबाह करके आज को माने ना माने, आज जो, अ, इल्ज़ाम लगाया जाता है कि ये जी डुप्लीकेट था, ये जी प-, फर्जी था, चलो मैं मान लिया हम पॉलिटिशियन बुरे हैं, मान लिया, हमारे पे लोग विश्वास नहीं करते, हम रोज़ बयान बदलते हैं, फौज पे तो विश्वास करना पड़ेगा।
आपके नेता ही बोल रहे हैं, देश के ममता बनर्जी बोल रही है, अरविंद केजरीवाल बोल रहे हैं।
और छोड़ो, अरे छोड़िए ना, केजरीवाल तो पहले भी हिसाब मांगता था, हिसाब मांगना तो फौज वालों से मांगे।
नरेंद्र मोदी से क्यों हिसाब मांगे? फौज वालों से मांगे हिसाब?
वो कह रहे हैं 300 का जनाजा कहाँ उठा पाकिस्तान?
अरे मेरी बात सुनो ना, सुनो मेरी बात सुनो पहले कि आप मुझे बताइए, बारह प्लेन गए, यंग पायलट गए, अभिनंदन जी जैसे पायलट गए, जिनके को असूल हैं, जिनके लिए ना ना को पॉलिटिशियन है, ना कोई है, सरकार है, उनके लिए एक फोर्स का डिसिप्लिन है। मैं मानता हूं कि पुलिस के ऊपर डाउटफुल किया जा सकता है कि फर्जी इनकाउंटर होते थे, अभी भी होते होंगे, पुलिस राजनीतिक लोगों के कंट्रोल में है, उनको तो फोर्सेस को अलग कर दें, पर अब फौज को राजनीति से नहीं जोड़ सकते। आज नहीं तो कल उनमें से लोग सब रिटायर होंगे, आज नहीं होंगे, पाँच साल पाँच साल नहीं, दस बार दस साल बाद को रिटायर होगा। रिटायर जब होगा, कौन विचार ऐसे कि उनसे अगर गलत काम कराया क्या वो चुप होगा? वो कहेगा नहीं जी, किताब भी लिखेगा ये मेरे से गलत कराया गया। तो सवाल सबसे बड़ा है, सोचे समझे बगैर अपनी सेना के ऊपर आप इल्ज़ाम लगा रहे हो कि सेना किसने भेजी, कहाँ भेजी। अरे सेना को मेरे घर की है, आज कोई प्राइम मिनिस्टर है, कल कोई है, कल को दूसरा उसकी इंक्वायरी करा लेगा, क्यों गए थे, क्यों आएंगे, अगले के पास सारा हिसाब होगा, अगले के पास सारा रिकॉर्ड होगा। वो जिंदा शहीद की तरह वापस आ गए, मरते मरते बच गए, अपने देश की रक्षा वापस करते आ गए, और आप उन पे सवाल उठाते हैं। वो देशद्रोही हैं, वो राष्ट्र के साथ धोखा करते हैं, वो पाकिस्तान की भाषा बोलते हैं, जो पाकिस्तान चाहता है वही वो करते हैं। तो पाकिस्तान तो खुश होगा, होता होगा देख करके। क्यों? क्योंकि उनके लिए प्रथम राष्ट्र नहीं है, उनके लिए कुर्सी सत्ता है, उनके लिए सदा राज करना है। देश कहीं भी जाए हमें क्या लेना, हमें तो सदा राज करना है।
क्या आपको एक अंतिम क्वेश्चन है, इनके पास आऊँगा फिर, क्या आपको लगता है कि इस तरह के नेताओं के कारण ही आतंकवाद की खात्मा नहीं हो पा रहा पूरी तरह? क्यों जो कि आपने अभी बात की कि ये जो नेता हैं इस तरह के बयानबाजी जारी करते हैं और पाकिस्तानी मीडिया दिखाती है बड़ा बड़ा।
एक, एक बात देखो, मेरी बात सुनो, मेरा जिंदगी देखो जी, देखो जी, मेरा जो अनुभव है, आतंकवाद लाते भी हम हैं तो समाप्त भी हम करते हैं। इस देश की जड़ आतंकवाद की हम नेताओं की देन है। पुराने इतिहास के पन्नों को खोल के देख लो, पंजाब के इतिहास के पन्नों को खोल के देख लो, कौन था भिंडरावाला, कौन था वो? पहले क्या था, राजनीतिक लोगों ने इस्तेमाल किया। हरमंदर साहब में किसने भेजा, भेजा, क्या हुआ, क्या हालात हुए, ब्लू स्टार ऑपरेशन हुआ, कब हुआ, जब चुनाव आने वाला था। तो ऐसी कई चीज़ें हैं। राजनीति ही आतंकवाद को लाती है, राजनीति समाप्त करती है। पर अब, अब की बार आतंकवाद को समाप्त करने की बात है। अब उसमें किसी को राजनीतिक फायदा मिलता तो मिले, हम अपन क्या कर सकते हैं? अपन तो ये नहीं कह सकते ये राजनीति करता है। भाई कोई अच्छा काम अगर करेगा, कोई राष्ट्र के लिए अच्छा काम करेगा, या कुदरती ऐसी चीज़ हो जाती है, भगवान की तरफ से हो जाती है, उसको राजनीतिक फायदा मिलता है, तो उसमें हम कैसे कह सकते हैं, हम क्यों उसको इल्ज़ाम लगा दे सकते हैं? इंदिरा गांधी जी के टाइम पे भी इकहत्तर के युद्ध हुआ, जब ब्लू स्टार ऑपरेशन हुआ, हरमंदर साहब के अंदर ब्लू, ब्लू स्टार ऑपरेशन हुआ, तो आप देखिए कांग्रेस की कितनी सीटें आई, बताइए कितनी सीटें आई कांग्रेस की? कांग्रेस की फुल, फुल मेजॉरिटी आई। तो मेरे कहने का मतलब राजनीति करना, राजनीति ना भी करो तो राजनीति तो अपने आप हो जाएगी। लोग देखेंगे यार इन्होंने काम अच्छा किया है, इनको वोट डालो यार, देश इनके हाथों में सुरक्षित है। मैं किसी की तारीफ नहीं कर रहा हूँ, मैं किसी पार्टी का नाम नहीं ले रहा हूँ, कांग्रेस हो या बीजेपी हो या कोई और पॉलिटिकल पार्टी हो, प्रथम राष्ट्र है, ये बात तो देखो स्पष्ट है। आज लोग सड़कों पे निकल आए, आज घर घर में vandematram है, आज घर घर में भारत माता की जय है, अब घर घर में हिंदू मुस्लिम सिख ईसाइयों के खून का बना हुआ तिरंगा झंडा दिल से लहराया जा रहा है। मैं हाथ जोड़ के सबको कहना चाहूँगा, इस मूवमेंट को मत खत्म करो, इस क्रांति को खत्म मत करो। बड़ी देर के बाद ये आवाज़ उठी है, बड़े बड़े सालों बाद आवाज़ उठी है, या कभी इंदिरा गांधी के टाइम पे उठी थी। इस आवाज़ को समाप्त मत करो। जो इस आवाज़ को, जो इस vandematram और भारत माता की जय और जो तिरंगे झंडे का जो एक शक्ति ताकत को उसको समाप्त करने की कोशिश करेगा, उसके उंब-, उंगल उठाएगा, वो राष्ट्र के साथ प्यार नहीं करता। उसके लिए प्रथम राष्ट्र नहीं है, उसके सिल-, लिए सिर्फ है वोट, सत्ता, कुर्सी, बस ये मकसद है।
तिरंगा दिल से फहराया जा रहा है, टकटकी निगाहों से देश का हर एक युवा देख रहा है और चाहता है कि इस देश में आतंकवाद समाप्त हो। लेकिन बिट्टा जी ने हमको बताया किस तरह से यहाँ पर हमारी पॉलिटिकल विल तो है, लेकिन कुछ पॉलिटिकल लोग ऐसे हैं वो नहीं चाहते आतंकवाद समाप्त हो। एक बार फिर से अंतिम दौर में मैं आऊंगा Jai Ahuja जी के पास।
धारा 370 और 35 ए को रिमूव करना अपने आप में एक बहुत बड़ा क्रांतिकारी निर्णय हो सकता है और निश्चित रूप से इस पे आतंकवाद की जड़ों पे बहुत बड़ा प्रहार होगा। 370 और 35 ए के जितने भी प्रावधान हैं वो हमको कोई लाभ नहीं पहुंचाते, भारत को वो सीधे-सीधे पाकिस्तान की जो हाइब्रिड वॉरफेयर है, उनका जो एक पूरा नैरेटिव कंट्रोल का गेम है, उसको फायदा पहुंचाते हैं। और ग्राउंड एक्टिविटी में कश्मीर की धरती पे इस तरीके के रेडिकल एलिमेंट्स और ताकतवर हों, इसके, इसको सपोर्ट करते हैं। 35 ए को शुद्ध रूप से 1954 में नेहरू जी ने इलीगल तरीके से फोर्सफुली, अ, राष्ट्रपति श्री राजेंद्र प्रसाद जी से साइन करा के जबरदस्ती जुड़वाया था। उसके लिए कोई संसद का सत्र आहूत नहीं हुआ, कोई संविधान संशोधन नहीं हुआ और भारत के संविधान में ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है कि कोई भी धारा राष्ट्रपति महोदय के हस्ताक्षरों से संविधान के मूल पार्ट में जोड़ी जाए। तो ये एक अपेंडिक्स है, ये, अ, अपेंडिक्स यानी एक उपधारा है जिसको फोर्सफुली जोड़ा गया और ये 100% इलीगल या अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। और सुप्रीम कोर्ट पे शायद निर्णय इसीलिए डिले हो रहा है, मुझे लगता है कि उनको मालूम है कि ये हटानी पड़ेगी। जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच उन्होंने बनाई है सुप्रीम कोर्ट ने, उन माननीय जजेस को पता है कि हटानी पड़ेगी, ये इलीगल है। वो हटने से बहुत सारी एक्सेस और बहुत सारे लोगों का जीवन उस ग्राउंड पे सुधरने वाला है और हम जैसे बहुत सारे लोगों को वहां पे काम करने की एक्सेस मिलने वाली है। साथ में 370 जो विशेष दर्जा दिया गया था, इस प्रकार का भी जो प्रावधान है वो जम्मू कश्मीर में हमारी जो संस्थाएं हैं, संस्थागत व्यवस्था है, जैसे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है, जैसे सीबीआई है, जैसे जीएसटी है, इस तरीके के जितने भी इंस्टीट्यूशन हैं भारत के, आईबी है या ईडी है, उनकी इन्वेस्टिगेशन को बैन करता है। तो वहां का आदमी पैसा कहां से लाया और पैसा किसको दिया, इसकी कोई पूछताछ नहीं है। तो फंड का जो रोटेशन है वो रेडिकल एलिमेंट के लिए बहुत ज्यादा आसान हो जाता है। जहां पे पैसे की कोई पूछताछ नहीं है तो किसी भी इंटरनेशनल अकाउंट से आएगा और किसी भी लोकल अकाउंट में जाएगा। तो ये रेडिकलाइज्म को फैलाने के लिए पाकिस्तान की ओर से जो पूरी रेडिकल फंडिंग है वो जे एंड के में बहुत ज्यादा आसान हो जाती है 370 के प्रावधानों के कारण। दूसरा, हमको एंट्री नहीं मिलती, हम बिजनेस नहीं कर सकते, हम वहाँ खेती नहीं कर सकते, हम व्यवसाय नहीं कर सकते, हम जमीन नहीं खरीद सकते। ये भी बहुत ज़्यादा बड़े कारण है जिसके कारण जो है, अ, जम्मू कश्मीर मेन स्ट्रीम में नहीं आ पा रहा है। तो ये दोनों हटना एक बड़ा समाधान हो सकता है। और उससे भी बड़ी बात मैं आपको कहना चाहूँगा जितेश जी, हम फिफ्थ जनरेशन वॉरफेयर में हैं। बमों का युद्ध का समय नहीं है अभी, अभी नैरेटिव का युद्ध है। पाकिस्तान ने 70 साल में जम्मू कश्मीर के नैरेटिव को खुद के पक्ष में कर लिया, ये बहुत बड़ी तादाद में देखा गया था। लेकिन ये जो वर्तमान में भारत सरकार है, इन्होंने उस नैरेटिव को कंट्रोल करने के लिए पूरी दुनिया में अच्छी डिप्लोमेसी की और वो डिप्लोमेटिक जीत भी हासिल की। लेकिन भारत का युवा, पाकिस्तान का एक एक बच्चा, एक एक बड़ा, एक एक युवा और उस पूरी रेडिकल आइडियोलॉजी को सपोर्ट करते हुए जम्मू कश्मीर की बात, कश्मीर में एट्रोसिटी हो रही है, ये बात करता है। पर हम जैसे लोग बलूचिस्तान में सामूहिक कब्रें बनाई जा रही है, नरसंहार हो रहा है, ये बात नहीं करते। आज पाकिस्तान बैकफुट पे है, उसके 5 में से 4 सूबे पाकिस्तान को छोड़ के जाना चाहते हैं और हम इस पे बात नहीं करते। तो ये एक बहुत बड़ी बात है। भारत जैसा विशाल देश जहां पे तीस से 30 के लगभग स्टेट हैं और उन स्टेट्स के अंदर कई प्रकार की जातियां हैं, बोलियां हैं, भाषाएं हैं, कल्चर है, विचार है, व्यवहार है। हम तो एक साथ रह रहे हैं, लेकिन उनके पास कुल 5 स्टेट है। 5 स्टेट में एक उनका फोर्सफुली ऑक्यूपाइड है और 4 उनको बंटवारे के दौरान मिले थे। उनमें से उन 5 में से 4 लोग उनको छोड़ के जाना चाहते हैं। तो हम भारतीयों को उन, उन सब सिविलाइजेशन को सपोर्ट करना चाहिए और पाकिस्तान जैसी कल्ट को, पाकिस्तान जैसी बर्बर व्यवस्था को, पाकिस्तान आर्मी के द्वारा हथियाए हुए मुल्क में जो लोग तड़प रहे हैं उनकी आज़ादी के लिए आपको, मुझको, बिट्टा साहब को और हमारे सब साथियों को काम करना चाहिए। सोशल मीडिया पे करना चाहिए, मेन स्ट्रीम मीडिया में करना चाहिए, क्योंकि आतंकवाद की फैक्ट्री, आचार्य चाणक्य ने ये सिखाया हमें कि जिस पेड़ के फल कटीले हैं, जिस पेड़ के अंदर कांटे निकल रहे हैं, जो लोगों के पैरों में छेद कर रहे हैं, उसकी डाली काटने से कुछ नहीं होगा। उसकी जड़ पे कोई बात नहीं करना चाहता, उसकी जड़ पे कोई प्रहार नहीं करना चाहता। तो ये रेडिकल आइडियोलॉजी का एक्सपोर्टर है पाकिस्तान। उस रेडिकल आइडियोलॉजी के एक्सपोर्टर जो फैक्ट्री है उसका प्रोडक्शन हम बंद नहीं करेंगे तब तक ये रेडिकलाइजेशन बंद नहीं होगा। ये रक्त बीज हैं, आप 100 मारोगे 200 पैदा हो जाएंगे, आप 200 मारोगे 500 पैदा हो जाएंगे। ये रक्त बीज हैं।
रक्त बीज का वध करना है तो माँ काली की तरह रक्त बीज का सर काट के और उसके रक्त को जमीन पे मत फैलने दो, उसको वहीं रक्त को रोक दो, तब ये रक्त बीज और बनना बंद होंगे और ये असुरी जो व्यवस्था है इसका अंत तभी होगा। ऐसा मेरा व्यक्तिगत विचार है। धन्यवाद।